तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम Google Drive में अपना जो डेटा है, चाहे आपका जो भी डेटा हो, फ़ोटोज़ हो, वीडियोज़ हो या फिर वर्ड फाइल हो, डॉक्यूमेंट्स हो, जो भी आपका डेटा है वो हम Google Drive में कैसे upload कर सकते हैं, ये आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रशांत, आप देख रहे हो The Secret Of Gadget. तो दोस्तों Google Drive ओपन करने के लिए सबसे पहले हमें अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या फिर मोबाइल में अपने ब्राउजर को ओपन करना है। आपको मोबाइल में डायरेक्टली Google Drive की ऐप मिल जाएगी, आप उसके थ्रू डायरेक्टली वहां से आप अपना जो भी डेटा है वहां पर upload कर सकते हो। तो अगर आप कंप्यूटर से कर रहे हो तो आपको सिंपली अपना जो ब्राउजर है वो ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करते आपको यहाँ पर डॉट्स दिखने को मिल जाएंगे, तो उस पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे ड्राइव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो उस पर हमें क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने जो भी ईमेल आईडी आपका है उसे लॉगिन कर लेना है। अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो आपको एक नया ईमेल आईडी क्रिएट करना होगा। अगर आपको ईमेल आईडी क्रिएट कैसा करते हैं वो पता नहीं, तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से आप जाके ईमेल आईडी जो क्रिएट करना है वो सीख सकते हो, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी उस वीडियो की, वहां से जाके उस वीडियो को आप देखकर सीख सकते हो कि ईमेल आईडी कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले हमें अपना जो ईमेल आईडी है उसे लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी लॉगिन कर लेता हूँ। तब तक आप इस वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना पासवर्ड डाल के जो अपना ईमेल आईडी जो है वो लॉगिन कर लिया है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर देना, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हो उनके लिए बहुत बहुत thank you so much. तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो Google Drive है वो ओपन हो चुका है। तो चलिए अभी देखते हैं यहाँ पर हम अपनी जो फाइल है वो कैसे upload कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक न्यू का बटन मिल जाएगा, तो उस बटन पर सिंपली हमें क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हमें गूगल डॉक, गूगल शीट भी मिल जाते हैं। यहाँ पर हमें एक फाइल upload का ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली हमें उस फाइल upload के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके ऑप्शन पर क्लिक करते आपके सामने एक विंडोज़ ओपन हो जाएगी। तो उसके बाद आपने जहाँ भी अपनी जो फाइल है वो रखी हुई है उस फाइल को आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर मैंने अपने जो, अ, सब्सक्राइब एंड जो हमारा जो लोगो है उसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ इन दोनों फाइल्स को, और सिंपली हमें ओपन कर लेना है। अगर आपको मल्टीपल फाइल सिलेक्ट करना है तो हमें क-, सिंपली अपने क-, कीबोर्ड पर कंट्रोल बटन प्रेस करके हमें माउस से जो भी फाइल सिलेक्ट करनी है उस फाइल को सिलेक्ट करके हमें सिलेक्ट करके रखना है, और सिंपली हमें इस ओपन बटन पर क्लिक करना है। ओपन करते ही यहाँ पर आपको नीचे दिख रहा होगा कि यहाँ पर हमारे जो दोनों फाइल्स है वो upload हो रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारे जो फाइल है वो upload हो रही है। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हो कि ग्रीन हमें टिक मिल रही है, यानी कि हमारी जो फाइल है वो सक्सेसफुली upload हो गई। तो इस फाइल में हमें ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो चैनल का जो लोगो है वो यहाँ पर सक्सेसफुली upload हो गया है। तो इस तरीके से हम अपने जो Google Drive में अपने जो फाइल है वो सक्सेसफुली upload कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपने अपने Google Drive पर अगर कोई File upload की है तो उस फाइल को आप अपने दोस्त के साथ या फिर किसी के साथ भी कैसे शेयर कर सकते हो। तो सिंपली हमें उस फाइल पर जाना है, उस फाइल पर जाके हमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते ही आपको यहाँ पर शेयर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से अभी आप डायरेक्टली शेयर करते हो या फिर आप गेट लिंक करोगे तो आपको इस फाइल की डायरेक्टली लिंक मिल जाएगी। तो फिलहाल हम इसको शेयर ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, उसके बाद हमारे सामने ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो लोडिंग हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमें यहाँ पर शेयरिंग का ऑप्शन जो है वो अपना जो ओपन हो गया। तो सिंपली हमें इस लिंक को कॉपी करना है और इस लिंक को हमें जिसे भी भेजना है वो आप उसे भेज सकते हो। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर एक लिंक अपनी कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर अपने नई टैब ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर जो है वो लिंक पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो कि वो जो हमारी फोटो की फाइल है वो ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी जो फाइल है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो इसी तरह से आपके दोस्त के मोबाइल में भी या फिर उसके कंप्यूटर में भी सेम इसी प्रकार से वो फाइल ओपन हो जाएगी। तो इस प्रकार से हम उसके साथ फाइल हमारी जो फाइल है वो शेयर कर सकते हैं और हम अपनी जो फाइल है वो Google Drive पर इस तरह से upload कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आए होगी, ये स्टेप्स आपको समझ में आए होंगे। अगर कुछ आपको प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना और नीचे कमेंट करना मत भूलना। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना मत भूलना और साइड में जो बेल आइकन है उसे भी दबाकर ऑल पर क्लिक कर देना, क्योंकि मैं हर रोज़ ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए Thank You.